दोस्तो आज के इस बीडियो में हम बात करने वाले हैं सोले फिल्म में संभाग किरदार ने बाने वाले अभिनेता मैक मोहन के जीवन के बारे में साथी मैं आपको इनके दोनों बेटियों के बारे में भी बताओंगा कि इनके दोनों बेटिया वर्तमान में क्या कर रही है दोस्तो आपको बता दे कि अपने समय के दमदार अविनेता मेक मोहन की 10 मई 2010 को कैंसर से मुंबई के कोकिला वेनस प आल में मौत हो गई थी तो आए जानते हैं इनकी और इनके दोनों बेटियों के जीवन के बारे में विस्तार्थ से और विडियो शुरू करते हैं लेकिन विडियो शुरू करने से पहले हमारी आप से रिक्वेस्ट है यदि आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि मैं सी तरह की वीडियो अपनी इस चैनल पर लाता रहता हूँ तो मैक मोहन का पूरा नाम मोहन मकी जानी है इनका जन्म 24 अपरेल 1938 को ब्रिटीस भारत में कराची में हुआ था इनके पिता भारत में ब्रिटीस आर्मी में करनल थे और साल 1940 में मैक के पिता का ट्रांसपर कराची से लखनव हो गया और इनकी सुरुवाती पढ़ाई भी लखनव से हुई पढ़ाई के दौरान इनकी दोस्ती जाने माने एक्टर सुनी लज से हो गई कॉलेज से ही इन्होंने थेटर सुरू कर दिया था और थेटर के अलावा पूने के फिल्म एंड टेलिविजन इंस्ट्टूट से एक्टिंग भी सीगी दोस्तों 46 साल के करियर में मैक मोहन ने 200 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया हिंदी फिल्मों के अलावा इन्होंने बोजपूरी, गुजराती, हर्याणवी, मराठी, रस्यन और इस्पानिस फिल्मों में भी काम किया दोस्तों आपको यह भी बता दें कि यह जानी मानी एक्ट्रेस रभीना टंडन के मामा भी थें अब बात कर लेते हैं इनके दोनों बेटियों के बारे में लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इनका एक बेटा है जिसका नाम मिकरान माकी जनी है और इनकी बड़ी बेटी का नाम मंजरी माकी जनी है और छोटी बेटी का नाम विंती माकी जनी है इनकी बड़ी बेटी मंजरी एक फिल्म निर्माता है और इन्हें सौर्ट फिल्म के लिए जाना जाता है साल 2012 में The Last Marble और साल 2014 में The Corner Table में इनके काम को लोगों ने बहुत पसंद किया इसकी अलावा यह बॉले वोड फिल्म साथ कुन माफ और वेक अप सीट जैसे फिल्मों में काम कर चुकी है दोस्तो मैक मोहन की बड़ी बेटी मंजरी ने अमेरिका के एमिनल पेपर से साधी की है और यह अमेरिका में रहती है अब बात कर लेते हैं इनकी छोटी बेटी विंती मा की जनी के बारे में तो यह एक फिल्म निर्माता और अविनेत्री हैं जिने साल 2010 में आई सारू खान की फिल्म माइनेम इस खान स्केट बस्ती और स्केटर्स गल्स के लिए जाना जाता है इसके अलावा विंती मा की जनी दे मैक स्टेज कंपनी की डिरेक्टर हैं जिसे इन्होंने साल 2016 में अस्था पेथ किया था तो दोस्तों यह रही सोले में सांबा के किरदार निबाने वाले मैक मोहन और इनकी दोनों बेटियों के जीवन से जोड़ी कुछ जान करिया आपको यह विडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में पताईएगा और अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करके चैनल को सबस्ट्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं ऐसी तरह की विडियो अपने इस चैनल पर लाता हूँ